One-Stop Law में आपका स्वागत है। ये इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेंगलुरु की Consumer court केस के बारे में, जो reliance smartbazaar के खिलाफ गई है। बेंगलुरु में एक शख्स रवि किरण ने दो हज़ार रुपये की शॉपिंग की। जब वो कैश काउंटर पे गए तब बेंगलुरु के ये reliance smartbazaar ने उन्हें पच्चीस रुपये चार्ज किए एक शॉपिंग bag के लिए। रवि किरण एक एडवोकेट है और उन्होंने एक दावा दाखिल कर दिया स्मार्ट बाज़ार के खिलाफ। ये दावा में वो सफल रहे और स्मार्ट बाज़ार को दंड गिरी है सात हज़ार रुपये की। पाँच हज़ार रुपये रवि किरण, किरण को तकलीफ देने के लिए और दो हज़ार उनके लीगल फीस के लिए। फिर भी आज जब मैं खुद स्मार्ट बाज़ार पुणे में गया तब स्मार्ट बाज़ार को पूछा कि क्या वो अभी भी चार्ज कर रहे, और उनका जवाब था जी वो बिल्कुल चार्ज कर रहे। तो मेरा कहना है कि क्या इतने दंड लगाने के बाद भी ये कंपनी सुधरने नहीं वाले हैं? क्या ऐसे ही ये कंपनियां कंटिन्यू करने वाली है पैसे लेने के कस्टमर लोग से? और अगर आप वॉल्यूम देखते हो, एक साइड पे इतने सारे कस्टमर्स ये बैग्स खरीद रहे हैं और इतने कम केसेस ऐसे आगे आ रहे हैं, तो इनके लिए ये एक्चुअली परवड़ रहा है। एक और सिलसिले में Bata जो 2019 में हुआ था, उस केस में Bata ने तीन रुपए एक कस्टमर से लिए, जो जबकि उन्होंने तीन सौ निन्यानवे के जूते खरीदे थे, और वो bag पे Bata ने खुद एडवर्टाइजिंग भी किया था। और इस सिलसिले में भी जब ये चंडीगढ़ Consumer court में गया तब चंडीगढ़ Consumer court ने नौ हज़ार का दंड लगाया Bata पे। फिर भी आज 2022 में reliance smartbazaar ऐसे हरकतें कर रहे हैं। तो आपकी क्या विचार है, प्लीज़ कमेंट्स में डाल दीजिए और सब्सक्राइब और लाइक कीजिए।